आज हम बनाने जा रहे हैं सेंजने के फूलों की बेंगोली स्टाइल में बाटी चर्चुरी, हमने सेंजने के फूल नमक में दो बार उबाल कर रखे हैं, इसके लिए हमें और चाहिए दो मध्यमाकार के आलू जो हमने इस प्रिकार के काट के रखे हैं, मतर, मसाले में हमें ख हमने मस्टर्ड का पेस्ट बनाया है एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड एंड उसमें हमने तीन हरी मिच और एक अद्रग का टुकड़ा पेस्ट बना के रखा है हमारा तेल गरम हो रहा है हम इसमें डालते हैं जीरा खड़ी लाल मिच अब हम इसमें काटे वे आलू प्राय कर लेंगे प्रेंट्स ये सेंजन के फूलों की जो बाटी चचर्चरी है ये इस मौसम में सेंजनें के फूल बहुत ज़्यादा आते हैं और ये 40 से लेकर 50 तक की उम्र के लेडिस के लिए बहुत फाइदेमन होता है और जिनको जॉइंट स्पेन होता है उनके लिए भी ये बहुत फा प्रेंद Näसा है । व में जो बना रहे है वह बैंकोली स्टाइल है अ들 बाटी चचरी के इस अए हैं विए बहुत फाइनिंग है ये बहुत्स 20 हो नहीं पता होता है कि कैसे बनाना चाहिए इसको एंजन में बिट मेंस होता है सो उस बिट नेस को दूर काने के लिए पहले सी सेंजन के फूल को टैनियों से एक एकर अलग करके अच्छे से धोकर यह आप रात भर नमक के पानी में भिगो देते हैं और फिर उसे सुबह नमक के पानी में दो बार उबाल लेते हैं तो यह हमारा सेंजने का फूल इस तरह का हो जाता है दो मध्य माकार के आलू दिया काट लेते हैं तो उसको तरह से फ्राइ करें जब तक यह गोल्डन नहीं हो जाता लेम आप पुल कर दें लेजे हमारे पोटेटो फ्राइ हो चुके हैं दो मिनिट लगता है इनको फ्राइ होने में इस तरह से पोटेटो को फ्राइ करने के बाद हम मतर मिला देते हैं अगें 20-30 से के लिए पोटेटो के साथ मतर को फ्राइ कर लेते हैं ना हम इसमें मिला देते हैं आपने वाइल किये हुए सेंजिने के फूल को मतर ओप्शनल है यदि आप ना चाहें तो ना डालें प्रेंट सीजनल जो वजटेवल्स है वो हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं तो यदि आप उसकी जानकारी नहीं रखते हैं तो इस नमें हमारे पास बहुत सारी रेसिपीज अफलब्द होती हैं जो रिजनल है और स्रीजन की वजटेवल्स से बनती हैं तो आप मैट पे आप उसको देखिए कलर भी बहुत नाइस है एंड इसका बिटरनेस हमने निकाला है दो बार नमस के पानी में बाला है एंड देखिए बहुत नाइस कलर है यह हमने 20 से 30 सेकंड हमें इस फ्लावर को फ्राय करना है माश समचनाशिया देखिए देखिए पिल एं ग्रीन चिलिका पेस्ट हमने इसमें ग्रीन चिली यूज़ किया है इसलिए हम रेट चिली बहुत थोड़ा सा यूज़ करेंगे बिकॉज अलरेडी इसमें चिली है मैंने यहां एक चमच यूज़ किया है चौथा यूज़ हम तर्मेरिक पाउडर यूज़ करेंगे साल्ट अकॉर्डिंग टेस्ट नमक शमक हो जाए सॉल्ट आपको जिस तरक चाहिए उस तरक आप यूज़ कर सकते जो फ्लेम है उसको हम लो कर देंगे इसको थोड़ी देव के लिए धून लेंगे देखिए बहुत नाइस कलर है हम यहां हाफ कफ वाटर यूज़ करेंगे इसमें बहुत ज्यादा पानी ना डालें हमने हाफ कफ पानी यूज़ किया है इसको हम अब धब कर पकाएंगे प्लेम को मेडियम हाई कर देंगे इसके साथ ही मैं सेंजने की एक और डेश मनाने जाओंगी जो नेक्स वीडियो पर आप देखेंगे सेंजने के फूलों की डाल के पकोड़े जो बहुत क्रिस्पी और यमी बनते हैं वो मैं बनाऊंगी मैंने दाल भीगने के लिए रखा हुआ है जब तक वेजिटेबल बनता है तब तक मैं उसकी प्रप्रेशन कर लेती हूँ देखिए तीन से चार मिनिट के अंदर यह वेजिटेबल पक्के रेडी हो जाता है देखिए दो तीन मिनिट तक वाइल हने के बाद हम इसको इस तरह से प्राय कर लेते हैं हमारा जो चट्चरी है वो कड़ाई छोड़ देता है तो आप समझ लेजिए कि भून लिया हमने इसको थोड़े से हार धनिया चौप करके रखा है मैंने जो मैं इसमें मिला दूंगी इसको फ्राय कर लेते हैं यह रेडी हो चुका है फैंस देखे बहुत टेस्टी यमी इसको चावल के साथ रोटी के साथ आप परोश सकते हैं टेस्ट एंड फ्लेवर बहुत नाइस और यूस्फुल फोर वोमन्स और जो ओल्लेज के हैं उनके लिए बहुत फायदेमंद है एंड लॉट्स अफ केल्सियम इसमें होता है रेडी हो चुका है हम अब इसको गानिश करते हैं लीजे फ्रेंड्स तयार है हमारा सेंजने के फोल की बाटी चर्चरी यमी टेस्टी आभी बनाइए खाये एंड बताये की कैसे बने हैं एंड सब्सक्राइब माइ चैनल लाइक कमेंट कीजिए ये एक और अथेंटिक रेसिपी है इस तरह के और और अथेंटिक रेसिपी मैं लेके आते रहूंगी आप वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सजेशन दें थैंक्यू है वैव नाइस चुल्च के और नहे ये ऋमराव ये उनल लाईएफ प्य मैं equipment के तूर को करें लेक दो पमेंट झाहेंट करें ंथेंट करें टेन किससे दाद Кीज कैसे माःब में इंगन सब्सकर चरों पाते हैं कि बतलो व्य पतलों देयों के दो उनल दो अदो गलों मुत ekैनु करें